तो आपको नहीं लगता है कि आप जा रहे हैं क्या अयोध्या?
लेकिन मोदी जी ने तो राम का अकेले ठेका ले रखा है। मोदी का ये चुनावी फंडा है और राम को वो बेच करके या और राम को नाम लेकर के वो चुनाव जीतना चाहते हैं। राम, मोदी जी राम से ऊपर थोड़ी हो गए।
नमस्कार, apki_jan_adalat_news से मैं हूं rajabhaiya। 2024 लोकसभा अभियान प्रारंभ हो चुका है। हमारे साथ कांग्रेस से कांग्रेस पार्टी के युवा चेहरा हमारे सामने है जो कि भिंड दतिया लोकसभा से इस समय दावेदारी कर रहे हैं। हमारे साथ rupsingh_saraiya हमारे साथ जुड़ रहे हैं। स्वागत है हमारे चैनल पर आपका।
आपका भी स्वागत है, दर्शकों का भी बहुत बहुत स्वागत है।
जी रूप सिंह जी, क्या परिचय है आपका?
देखिए, मेरा परिचय ये है कि जब मैंने यहाँ शिक्षा पूर्ण की, भिंड जिले से एमए किया, इंग्लिश से, इकोनॉमिक्स से किया एमए। उसके बाद मैं सर्विस में गया। एक वर्ष सर्विस करने के बाद मैंने नौकरी से इस्तीफा देने के बाद मैं जनसेवा में लगा। मैंने स्कूल कॉलेज की स्थापना की, साथ साथ मैं पार्टी संगठन का काम करता रहा और हर मोर्चे पे आंदोलनों में लेकर के विधानसभा चुनाव, लोकसभा चुनाव तक मेरी सहभागिता रही। जो पार्टी का निर्देश मिला मैंने वो काम किया।
हम्म। कितने वर्षों से कांग्रेस पार्टी में काम कर रहे हैं आप?
हम लगभग लगभग 25 वर्षों से कांग्रेस पार्टी में लगातार काम कर रहे हैं और कांग्रेस के लिए निष्ठा, पूर्ण लगन, मेहनत और निष्ठा से काम कर रहा हूँ।
जी जी। किन किन नेताओं के आप संपर्क में रहे?
मेरे कांग्रेस के सभी वरिष्ठ नेता मेरे आदर्श रहे, उनके मैं संपर्क में रहा और उनसे हमेशा सानिध्य और मार्गदर्शन प्राप्त हुआ है।
जी। हम्म। क्या कारण मानते हैं कि पिछले 35 वर्षों से लगातार भिंड दतिया में कांग्रेस पार्टी लोकसभा में हारती चली आ रही है?
वजह ये नहीं है, वजह ये है कि पहली बात तो ये है कि यहाँ हमारे यहाँ भिंड दतिया लोकसभा में स्थानीय कोई प्रत्याशी नहीं दिया गया और जनता के मनपसंद का प्रत्याशी नहीं दिया गया। यदि यहाँ स्थानीय और युवा प्रत्याशी आ-, आया होता तो निश्चित तौर से कांग्रेस विजयी होती, यहाँ का कांग्रेस का सांसद बनता।
हम्म।
और मेरी तमन्ना ये है और मैं कि यहाँ का युवा प्रत्याशी स्थानीय कोई व्यक्ति आएगा तो निश्चित कांग्रेस का सांसद बने।
हम्म। स्थानीय होना चाहिए, युवा होना चाहिए।
युवा और स्थानीय दोनों।
तो आप स्थानीय, स्थानीय हैं, कि, किस जगह से आते हैं आप?
मैं अटेर विधानसभा क्षेत्र से हूँ, मेरा भिंड में निवास है और मैं पार्टी के हित में काम कर रहा हूँ। पार्टी जो शीर्ष नेतृत्व निर्णय करेगा मेरे लिए तो मैं।
हम्म।
आपको क्या लगता है मोदी मोदी की जो आंधी चल रही है, इस आंधी में कहीं आप टिक पाएंगे?
नहीं नहीं, मोदी की कोई आंधी नहीं है, मोदी की कोई आंधी नहीं है। निश्चित तौर से क्या है, आजकल ईवीएम की आंधी है। मोदी की आंधी होती तो बैलेट पेपर से चुनाव करा लें मोदी जी, और निश्चित तौर से मोदी का सुपड़ा साफ हो जाएगा। कांग्रेस पहले राज जैसे आई थी शासन में, जैसे विजयी हुई थी वैसे विजयी हुई, सरकार बनाएगी निश्चित तौर से।
अभी 230 सीटों में से कितनी सीटें कांग्रेस पार्टी को मिली हैं, आपको क्या लगता है?
देखो, ये जो चुनाव हुआ है 2023 का चुनाव, ये चुनाव जनता ने वोट कांग्रेस को दिया है। कांग्रेस की सरकार जनता बनाना चाहती थी, लेकिन ईवीएम से वोट की चोरी की गई और धोखे से खरीद के सरकार बना ली गई। और पूर्व में भी खरीद के ही सरकार बनाई थी, कंगला की सरकार खरीद करके भाजपा ने कांग्रेस के विधायक खरीदे और सरकार बनाई, और आज भी अब की बार ईवीएम चोरी से बना ली। यदि जनता का रुझान हमेशा कांग्रेस के पक्ष में है और पूर्व में था भी।
तो क्या कारण है कि बैलेट पेपर से चुनाव नहीं हो रहा है, जबकि देखा जाए तो बड़े बड़े देशों में जर्मनी और जो अमेरिका है वगैरह जितने भी देश हैं, बड़े देश हैं, उनमें तो आज भी बैलेट पेपर से चुनाव होता है।
नहीं तो हमारी भी मांग ये है, पूरे भारत देश के आज देखो कितने युवा आंदोलन कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के वकील आंदोलन कर रहे हैं, संयुक्त मोर्चा के तहत आंदोलन किए जा रहे हैं, बैलेट पेपर के चुनाव की मांग की जा रही है। और मेरा मानना यह है कि सरकार को, चुनाव आयोग को और सुप्रीम कोर्ट को जनता की आवाज़ को मान करके बैलेट पेपर से चुनाव कराया जाना चाहिए। मोदी को समझ में आ जाएगा कि सच्चाई क्या है।
पार्टी यदि आपको मौका देती है तो पार्टी किस तरीके से देखती है कि आप चुनाव जीत पाएंगे?
देखिए, पार्टी का मैं निष्ठावान कार्यकर्ता हूं और मैंने अपने पूर्व मन वचन कर्म से पार्टी का काम किया है। और मैंने पूरे भिंड जिले नहीं बल्कि दतिया जिले तक मैंने लोगों के हमेशा संपर्क में रहा हूं और लोग मुझे कहीं ना कहीं स्नेह करते हैं। निश्चित तौर से मुझे वोट करेंगे और पार्टी की नीतियों के आधार पर वोट करेंगे और मैं निश्चित तौर से कांग्रेस का या कोई भी प्रत्याशी या मैं बनूं तो विजयी होगा।
बिल्कुल। अभी कांग्रेस में देखा जाए तो कांग्रेस से विधायक फूल सिंह बरैया भांडर और रेखा बसेड़िया और भी कई महेंद्र बौद्ध पूर्व गृह मंत्री, इनके नाम आ रहे हैं। बीके जाटव का ने भी दावेदारी की है। तो आपको लगता है कि इन चेहरों को छोड़कर आप पर दाव लगा सकती है पार्टी?
देखो, ये पार्टी शीर्ष नेतृत्व का निर्णय है और लोकतंत्र में और पार्टी संगठन के जो काम करता है उसको सबको टिकट मांगने का अधिकार है। पार्टी और फिर लास्ट में फैसला पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का होता है। हमारे शीर्ष नेता जो निर्णय करेंगे वो प्रत्याशी बनाया जाएगा।
बिल्कुल।
हाँ,
आपको पार्टी ने टिकट नहीं दिया तो पार्टी के साथ काम करेंगे आप?
नहीं, मैं बराबर कर रहा हूँ। पूर्व में भी पार्टी ने, मैंने गोद विधानसभा की तैयारी की, दावेदारी की, लोकसभा की भी पूर्व में दावेदारी की थी, लेकिन पार्टी ने हमें नहीं दिया और पार्टी का जैसा भी निर्देश प्राप्त हुआ मैंने पार्टी में काम किया, पूरी ईमानदारी और निष्ठा से काम किया और कर रहा हूँ।
रूप सिंह जी, कांग्रेस पार्टी की क्या नीतियां हैं जो जिनकी दम पर आपको लगता है कि ए, सरकार कांग्रेस की बनेगी आप, या आप चुनाव जीतेंगे?
तो कांग्रेस पार्टी की नीतियाँ हमेशा गरीब, मजदूर, छोटे व्यापारी, किसान, दलित, ओबीसी, माइनॉरिटी और अनुसूचित जनजाति और सभी भारत के जितने भी नागरिक हैं उनके हित के लिए है। उनके मूलभूत सुविधाओं की लड़ाई कांग्रेस लड़ रही है। और कांग्रेस हमेशा आज वर्तमान में हमारे नेताजी राहुल गांधी जी, उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा निकाली, अब न्याय यात्रा निकाल रहे हैं। उसमें वो बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, महंगाई की बात कर रहे हैं और स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं, शिक्षा की बात कर रहे हैं और जो ज़रूरत की चीज़ मतलब है, आवश्यक है इस देश के लिए, उसकी बात कर रहे हैं और वो ही उनके वचन पत्र में शामिल हैं। और निश्चित रूप से कांग्रेस की नीतियाँ भारत के हित में रही हैं, भारत के लोगों के हित में रही हैं।
modiji इस समय देखा जाए तो पूरे देश का ध्यान अयोध्या की तरफ आकर्षित कर रहे हैं। वास्तव में अयोध्या में राम मंदिर का बाईस तारीख को वो निर्माण करने जा रहे हैं, तो आपको नहीं लगता है कि आप जा रहे हैं क्या अयोध्या?
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा, भगवान श्री राम सबके आदर्श हैं और भारत के करोड़ों लोग हैं उनके हृदय में निवास करते हैं। सभी लोगों की उनसे श्रद्धा है और मेरी भी श्रद्धा है उनसे है, लेकिन modiji ने तो राम का अकेले ठेका ले रखा है। यदि मोदी के अकेले राम नहीं है, जब हमारे सनातन धर्म के सभी शंकराचार्य इस 22 तारीख के उद्घाटन का विरोध कर रहे हैं और जो निश्चित तौर से सनातन धर्म की परंपरा है और परंपरा के अनुसार जो प्राण प्रतिष्ठा होनी चाहिए, जब मंदिर पूरा बना नहीं है तो अधूरी अधूरी करने से क्या मोदी को क्या लग रहा है? मोदी का ये चुनावी फंडा है और राम को वो बेच करके या और राम को नाम लेकर के वो चुनाव जीतना चाहते, लेकिन ऐसा नहीं होगा।
जनता राम की तरफ नहीं देखेगी?
नहीं, जनता सब राम, देखो राम देख रहे हैं जनता की ओर। देखो जनता को और हमें इस मानव समाज को बनाने वाले राम हैं, तो मोदी राम को, को क्या बनाएंगे?
हाँ। हम्म।
मोदी जी एक मानव है, लेकिन भगवान श्री राम ने संपूर्ण विश्व के बनाया है, हमारी प्राण प्रतिष्ठा सब में डाली है, जीवन के उनके आधार पे ही चल रहा है।
हाँ।
तो मोदी जी क्या राम को बनाएंगे? राम, मोदी जी राम से ऊपर थोड़ी हो गए।
हम्म।
तो राम सबके आदर्श हैं, राम श्रद्धेय हैं और हमारे भी सबके श्रद्धेय हैं।
बिल्कुल। तो आपको लगता है कि इस 2024 में बदलाव कुछ हो सकता है?
बिल्कुल, देखिए चारों तरफ आवाज उठ रही है, मोदी के खिलाफ उठ रही है।
हम्म।
मोदी केवल झूठ और प्रोपेगेंडा की राजनीति करके देश को गुमराह करना कर रहे हैं, लेकिन कब तक गुमराह करेंगे? 2024 में उनका पर्दाफाश होगा, उनकी गलत नीतियों का होगा और कांग्रेस सरकार बनाएगी निश्चित तौर से।
हम्म। मध्य प्रदेश की कमान इस समय जीतू पटवारी को सौंपी गई है। आपको लगता है कि जीतू पटवारी जी को इस कमान सौंपने के बाद मध्य प्रदेश में बदलाव होगा? 29 सीटें आती हैं आपके मध्य प्रदेश में, कितनी सीटें आ पाएंगी?
देखो, जीतू पटवारी जी युवा चेहरा है, हमारे शीर्ष नेतृत्व के भरोसे के चेहरे हैं और ऊर्जावान नेता है। और कांग्रेस को जिताने के लिए 2024 के चुनाव को जिताने के लिए जीतू पटवारी जी, हमारे नेता उमंग सिंघार जी, हेमंत कटारे जी, जयवर्धन सिंह, यानी पूरी कांग्रेस की टीम और उसमें फूल सिंह बरैया जी शामिल हैं और माननीय सभी हमारे शीर्ष नेतृत्व कांग्रेस को जिताने के लिए पूरे प्राणपण से जुट गया है, मैदान में डट गया है और डटा है और कार्य कर रहा है।
29 सीटें में से कितनी सीटें आएंगी कांग्रेस?
पूरी की पूरी सीट जीतेंगे।
पिछली बार तो 28 सीटें भाजपा को मिली, एक सीट मिली थी नकुलनाथ जी को।
अरे ईवीएम से जीत ली, बैलेट पेपर से चुनाव कराएं, 29 में 29 भी कांग्रेस जीतेगी और भाजपा को सुपड़ा साफ हो जाएगा।
ईवीएम तो 2024 में भी चलेगी।
ईवीएम 2024 जनता पे भरोसा है, जनता हमें वोट देगी, कांग्रेस को वोट देगी और सरकार बनाएगी। गुमराह जनता आपकी बात नहीं होने वाली नहीं है, जनता कांग्रेस को जिताएगी और 2024 में केंद्र में सरकार कांग्रेस की बनेगी।
बिल्कुल। रूप सिंह जी, यदि आपको टिकट मिलता है तो आप क्या करेंगे भिंड दतिया में?
देखिए, भिंड काफ़ी पिछड़ा हुआ चेहरा है और 40 वर्षों से लगातार यहाँ भारतीय जनता पार्टी का सांसद बनता आ रहा है, लेकिन सही मायने में माना जाए तो किसी भी सांसद ने कोई बड़ा प्रोजेक्ट भिंड के लिए नहीं आए जिससे बेरोजगारी कम होती। यहाँ की जो प्रवृत्ति आज हालात देख रहे हो भिंड के, कोई विकास के नाम पे कुछ नहीं है, न सड़क है, न स्वास्थ्य सुविधा है, ना स्कूलों की बच्चों की पढ़ाई के लिए सुविधा है, और सरकार तो लूटा है। लेकिन मैं मेरी प्राथमिकता ये रहेगी, यदि मुझे मौका मिलता है और भिंड में कार्य करने के लिए मौका मिलता है तो भिंड दतिया के लिए मैं सबसे पहले बेरोजगारों के लिए काम करूंगा और मैं बड़े प्रोजेक्ट ला करके यहाँ उद्योग धंधे विकसित करूंगा। और जो बातें भिंड के माथे पर जो पूर्व में भारतीय जनता पार्टी के वजह से या अन्य वजहों से जो दाग लगा है, उस दाग को धोने का काम करूंगा मैं।
बिल्कुल। तो इस समय हमारे साथ apki_jan_adalat_news के एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में भिंड के युवा चेहरे और अटेर विधानसभा से आते हैं rupsingh_saraiya जी हमारे साथ जुड़े हैं, जो कि भिंड दतिया से दावेदारी कर रहे हैं, कांग्रेस पार्टी का चेहरा है। अब ऐसे में देखना है क्या कांग्रेस पार्टी rupsingh_saraiya को अपना उम्मीदवार बनाएगी, और यदि बना भी देती है तो क्या rupsingh_saraiya चुनाव जीतेंगे? ये जनता तय करेगी, आप तय करेंगे। और आपकी इस, apki_jan_adalat_news के इस इंटरव्यू में लेकर आपके क्या कुछ सवाल है हमें लिखिए। जुड़े रहिए apki_jan_adalat_news के साथ। नमस्कार, धन्यवाद हमारे साथ बात करने के लिए।
थैंक यू आपका बहुत बहुत।
अदालत न्यूज़ को लगातार देखते रहिए और apki_jan_adalat_news पर नियमित खबरों के लिए जुड़ने के लिए apki_jan_adalat_news में जो सब्सक्राइब बटन है इस पर आप क्लिक करें और लगातार अपडेट पाने के लिए घंटी दबाना मत भूलें, जिससे हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। इसके साथ ही apki_jan_adalat_news फेसबुक पेज पर भी उपलब्ध है। apki_jan_adalat_news फेसबुक पेज को देखने के लिए apki_jan_adalat_news फेसबुक पेज का फॉलो बटन को आप क्लिक करें, फॉलो करें apki_jan_adalat_news को और अधिक से अधिक लोगों को इसको शेयर करते रहें, लाइक करते रहें और जुड़े रहिए apki_jan_adalat_news के साथ। apki_jan_adalat_news हरदम आपके साथ खड़ा है। जय हिंद।